नमस्कार दोस्तो, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल सिवा आउंलान क्लासिस में दोस्तो आजकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन आर्मी की भरती के बारे में तो दोस्तो इस समय हम हैं इंडियन आर्मी की ऑफिसियल वेप सैड पर जहां पर मैं आपके लिए दिखाऊंगा कि इंडियन आर्मी ने फिर से मतलब दोबारा से भरती के जो है प्रोग्राम निकालना स्टार्ट कर दिया है तो दोस्तों अगर हम नीचे स्क्रॉल करके आएं तो आप सबसे पहले देखेंगे कि लेटरेस्ट में आर्मी रेक्रूटिंग रैली एड कैप्टन सुंदर सिंग स्टेडियम तो इसको दोस्तों क्या करते हैं इसको हम अभी कर लेंगे ओपन तो इसको अगर हम ओपन करेंगे इस पार्ट के लिए आप देख सकते हैं जो कि 15 सितंबर से 24 सितंबर 2020 के बीच में हेल्ड होनी है ठीक है तो दोस्तों इसको हम डाउनलोड कर लेते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या क्या इंफॉर्मिशन दी हुई यो कि इसके स्ट्रेट के लिए भरती होनी है ठीक है तो यह है दोस्तों इंडियन आर्मी का ओफिसल नोटिस जो कि मैंने डाउनलोड कर लिया है आप सभी के सामने ही तो यहाँ पर पूरी डेटेल में इस वीडियो में आपको बताने बाला हूँ वीडियो छोण कर कहीं न जाएं अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल सिवा ओनलाइन क्लासिज को सब्सक्राइब जरू करें तो दोस्तों यह जो भरती है वो 15 सितंबर से 24 सितंबर 2020 के बीच में होनी है और इसके जो ऑनला सितंबर 2020 से 24 सितंबर 2020 के बीच में होनी है ठीक है तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहां पर कौन-कौन सी ट्रेट्स के लिए भरती की जाएगी तो मैं आपके लिए एक एक ट्रेट की पूरी जानकरी देने वाला हूं आपकी एजुकेशन क्यूरिफिकेशन फिजिकल मेज कर लेते हैं हैं यहां पर सोलर जनरल डुटी उसके बाद मेरा टेकनिकल उसके बाद में नर्सिंग असिस्टेंट और उबुज़ते हैं नेक्सट वरती है वह सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों c soldier general duty के, तो soldier general duty के अगर आप भरती देखेंगे तो आपके लिए जो age limit होगी आपकी वो 17 से 21 साल के बीच में होनी चाहिए, मतलब 17.6 मन्त यानि कि साड़े 17 साल से 21 साल के बीच में आपकी age होनी चाहिए, और आपका जो height हो 170 cm, weight आपका 50 cm, 50 kg और आपका जो chest हो 70 cm होना चाहिए इस भरती में आपको apply करने के लिए दोस्तो class 10th pass होना चाहिए, आपके किसी भी subject में 45% mark से कम नहीं होना चाहिए, sorry, 33% mark से कम नहीं होना चाहिए, किसी भी subject में, single subject में और आपकी जो overall percentage होनी चाहिए, वो 45% होना चाहिए, ठीक है, उसके बाद में soldier technical के बात करें, तो age limit इसक 17 से 30 साल तक अगर आपकी age है, तो आप इस भरती में apply कर सकते हैं, height आपकी 170 cm, weight 50 kg और chest आपका 77 cm होना अनवारी है, यहाँ पर दोस्तो अगर education qr की हम बात करें, तो आपको 10 plus 2 pass होना जरूरी है, science with physics, chemistry और math से, अगर आपके पास physics, chemistry और math है, तब यह आप इस भरती में apply कर पाएंगे, मतलब only soldier technical में, बांकि आपके यहाँ पर GD है, nursing assistant है, tradesman है, class है, जो भी भरती है, उसमें आप apply कर सकते हैं, अलग-अलग trade की, अलग-अलग education qr होता है दोस्तों, तो आपको soldier technical में भरती होने के लिए physics, chemistry, math होने चाहेंगे, आपके पास में 12 में, और आपके overall जो उसके बाद में हम दोस्तों, नीचे बात कर लेते हैं, और यहाँ पर दोस्तों, soldier, nursing, assistant के बात करते हैं, तो age limit की technical की तरह सेम है, साड़े सत्तरा से, तेस साल तक, और आपकी height, weight और chest भी विलकुल सेम है, ठीक है, उसके बाद में दोस्तों, आपको इस भरती में apply करने के लि English, यह 4 subject होना अनुवारी हैं, किसी भी subject में आपके पास में 50% मार्ग से कम नहीं होना चाहिए, और total जो आपकी percent है, वो 50% होना चाहिए, और आपकी जो किसी भी single subject में 40% मार्ग से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है, उसके बाद में दोस्तों, हम बात करेंगे, यहाँ पर soldier clerk की और store keeper की, तो अगर हम store keeper की और soldier clerk की बात करें दोस्तों, तो यहाँ पर age limit आपकी same होगी, साड़े सतरा से तेस साल तक, लेकिन यहाँ पर height में बहुत बड़ा फायदा मिलने वाला है clerks के लिए, तो यहाँ पर दोस्तों, जो height होगी आपकी, वो 162 cm होगी, और आपके जो weight ह होगा, और chest होगा, वो same होगा, मतलब weight 50 kg और chest 77 cm, लेकिन दोस्तों, clerk में भरती देखने के लिए, आपके लिए 10 plus 2, यानि कि 12th pass होना अनवारी होता है, और आपके पास में English होना जरूरी है, ठीक है, उसके बाद में आपके total जो marks हैं, वो 60% होना चाहिए, और किसी भी subject में 50% marks से कम नहीं होना चाहिए, मतलब single subject में आपके 50 marks होना जरूरी है, और आपका जो overall percentage है, वो 60% होना जरूरी है, उसके बाद में दोस्तों हम यहाँ पर बात कर लेते हैं, कुछ physical measurement की, तो physical के बारे में अगर हम आपको बताएं, तो यहाँ पर दोस्तों 1.6 km की running होगी, जो क आपको दो ग्रूपों में बाटती है, ठीक है, तो first group होता है, पांच मिनट 30 second तक, जिसमें आपको 60 marks मिलते हैं, अगर आप अपनी race को 1.6 km की race को आप 5 मिनट 30 second या उससे पहले पास कर लेते हैं, तो आपको 60 marks मिलते हैं, और आप वही race अगर 5 मिनट 31 second से 5 मिनट 45 second के बीच अगर आप पास करते हैं, तो आपको मिलते हैं 48 marks, ठीक है, यहाँ पर दोस्तो बीम के बात कर लें, अगर तो बीम आपके जो होंगे वो 10 बीम होंगे और आप 6 बीम में पास हो जाएंगे, ठीक है, अगर आप पे बीम ज्यादर नहीं लगते हैं, तो चिंता करने की बात कु जरूर हो जाएंगे, लेकिन आपको marks मिलेंगे 16, ठीक है, उसके बाद में दोस्तो यहाँ पर जो 9 feet ditch और zigzag valence है, इनमें आपको दोस्तो only need to qualify, मतलब आपको के वल qualify ही करना जरूरी है, इसमें आपके लिए कोई भी marks नहीं मिलेगा, उसके बाद में दोस्तो आपको medical के बार है, उसके बारे में मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जैसे कि मैंने आपके लिए वीडियो की बिल्कुल सुरुवात में ही बताया था, कि दोस्तो यह जो भरती है, वो कैप्टन सुन्दर सिंग स्टेडियम के स्टेडियम में है, जो कि 15 सतंबर से 24 सतंबर 2020 तक चलेगी, ऑनलाइन अपलाई इसकी 17 जुलाई से 30 जून 30 अगस 2020 तक रहेगी, ठीक है, तो यह दोस्तो भरती जो है वो, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, आप इस पराग्राफ को अगर धियान से पढ़ें तो, आर्मी रिकूरूटिंग रैली विल भी हैल्ड फॉर इलिजिबल कै टिंडा, फरीद कोर्ट, श्री मुक्तसार साहिब, फ्रोजपूर एंड फजिलका, मतलाब यह भरती दोस्तो जो है, वो पंजाब राज के लिए है, पंजाब की यह कुछ डिस्टिक्स के नाम दिया हुआ यहां पे, जिनमें यह भरती कंडक्ट की जाएगी, तो दोस्तो अ और आपके डिस्टिक्स में भरती अब जल्द ही की जाएगी, तो उम्मीद करता हूं दोस्तो वीडियो आपको पसंद आई होगी, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, और हमारे यूट्यूब चैनल सिवा ऑनलाइन क्लासिस को सब्सक्राइब जरू कर करें?